नमस्कार, मैं प्रिया राव और आप देख रहे हैं ek news24। जिस तरह से t20worldcup का मैच जारी था, इसी बीच लोगों के अंदर एक उम्मीदें थी, लोगों का सपना था कि इस बार टी ट्वेंटी भारत जीते और जिस तरह से टीम इंडिया ने मकाम मकाम तक ले गया और उस चीज को हासिल किया। जैसा कि भारत टीम ने दक्षिण अफ्रीका को सात रन से हरा करके जीत हासिल की है, तो पूरे 140 करोड़ देशवासियों को जो उम्मीद थी भारतीय टीम से, वो आखिरकार सामने आ ही गई। भारतीय काफी खुश है, लोगों ने देर रात सड़कों पर उतरकर जश्न मनाया, लोगों ने नारेबाजी किया, यहां तक कि लोगों ने शंख बजा करके टीम इंडिया के हौसले को भी बरकरार रखा। वहीं हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी टीम इंडिया को बधाई दी, वहीं राष्ट्र राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भी बधाई दी। उन्होंने कहा कि टीम इंडिया फिर से हमारे देश के अंदर जो ट्रॉफी लाई है, t20worldcup जीतकर हमारे देश का नाम रोशन किया है। मैं काफी गर्व करती हूँ कि हमारे देश में ऐसे खिलाड़ी हैं जो हमारे देश का नाम रोशन करते हैं। वहीं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी टीम इंडिया की बधाई दी और कहा कि मैं काफी खुश हूं, मैं अपना सीना चौड़ा किया हूं क्योंकि हमारे पूरी टीम ने, टीम इंडिया ने जिस तरह से मेरा नाम रोशन किया है, हमारे देश का नाम रोशन किया है, ऐसे ही आगे भी मैं उम्मीद करूंगा कि हमारे जो युवा वर्ग के लोग हैं वो भी क्रिकेट में और खेल में रुचि बढ़ाए और इसी तरह से देश का नाम रोशन करें। इसी बीच viratkohli भी काफी चर्चे में रहे। कहा जा रहा है कि viratkohli अब t20worldcup जीतने के बाद संन्यास लेने को तैयार हैं, तो काफी लोगों के अंदर इस चीज का शोक भी है क्योंकि viratkohli एक अच्छा प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी है। जिस तरह से वो मैदान जंग में डिटे रहते हैं, डटे रहते हैं, वहां से कई स्कोर बना करके हमारे देश का नाम रोशन करते हैं। इसी बीच अब वो संन्यास ले लेंगे, फिर भी लोगों के जो फैंस फॉलोइंग है वो काफी पसंद करते हैं viratkohli को। और t20worldcup जीतने के बाद टीम इंडिया काफी खुश है, जिस तरह से उन्होंने खेल मैदान में ही भारतीय तिरंगा को जमीन में गाड़ करके अपने मिट्टी को अपने माथे लगाया, चूमा, वो कहीं ना कहीं एक भारतीय जो भावना होती है उसे प्रकट करके सामने किया है। इसी बीच कई वीडियो भी सोशल मीडिया पे पोस्ट हो रही है, जिस तरह से टीम इंडिया ने दक्षिण अफ्रीका को सिर्फ सात रनों से हरा दिया है और जिस तरह से वो खेल का जंग था वो काफी सराहनीय था, क्योंकि इसी बीच कई ऐसे चीजें भी सामने आई जिस तरह से कभी तो ऐसा लगा कि अब ये ट्रॉफी हाथ से चला जाएगा, लेकिन भारत ने इस ट्रॉफी को हाथ से नहीं जाने दिया। तेरह साल बाद उसने जीत हासिल की है, जिससे पूरे भारतवासी और पूरे जो फैंस फॉलोइंग है, चाहे वो टीम इंडिया के हो या फिर अन्य देशों में भी कई फैंस फॉलोइंग है जो काफी खुश है और ट्वीट करके अपने जोश को, अपने खुशी को व्यतीत करें। आइए हम आपके बीच साझा करते हैं। t20worldcup2024 के फाइनल में शनिवार यानी 29 जून को भारत ने साउथ अफ्रीका को सात रन से हराया और खिताब अपने नाम किया। वहीं आईसीसी खिताब के लिए भारत का 11 साल का इंतजार विराट कोहली के बल्ले से निकली आग और रोहित शर्मा की कुल कप्तान के दम पर खत्म हुआ। वहीं भारत ने 2007 में पहली टी विश्व कप जीता था। भारत ने आखिरी आईसीसी खिताब 2013 में महेंद्र सिंह धोनी की अगुवाई में साउथ अफ्रीका में चैंपियंस ट्रॉफी जीती थी। पिछले साल भारत में वनडे विश्व कप फाइनल में टीम इंडिया को ऑस्ट्रेलिया के हाथों हार झेलनी पड़ी थी, लेकिन पिछले साल 19 नवंबर को अहमदाबाद में अधूरा रहा सपना आखिरकार वेस्ट इंडीज में पूरा हुआ। तो रोहित शर्मा की टीम के साथ टीवी के आगे नजरें गड़ाए बैठे भारतीय क्रिकेट प्रेमियों की आंखें भी छलछला गई। जीत के नायक रहे Virat Kohli T twenty world cup 2024 की फाइनल में प्लेयर ऑफ द मैच बने और टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कह दिया। हार्दिक पांड्या भी आंसुओं पर काबू नहीं रख पाए। रोहित शर्मा ने उन्हें गालों पर चुंबन दिया और कप्तान रोहित शर्मा की आंखों में भी आंसू थे, लेकिन खुशी के दर्शक दीर्घा में बैठी पत्नी रितिका भी रो रही थी। वहीं बारबाडोस के ब्रिज टाउन के केंसिंगटन ओवल स्टेडियम में भारत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। वहीं भारत ने 20 ओवर में सात विकेट पर एक सौ छिहत्तर रन बनाए। वहीं विराट कोहली ने छिहत्तर और अक्षर पटेल ने सैंतालीस और शिवम दुबे ने सत्ताईस रन बनाए। वहीं साउथ अफ्रीका के लिए केशव महाराज और एनरिक नॉर्खिया ने दो दो विकेट लिए। वहीं मार्को यानसेन और कगिसो राबड़ा ने एक विकेट लिया और रोहित शर्मा ने प्लेइंग ग्यारह में बदलाव नहीं किया। एडन मार्करम ने भी प्लेइंग ग्यारह में बदलाव नहीं किया। वहीं बता दें कि 177 रन के टारगेट के जवाब में साउथ अफ्रीका ने 20 ओवर में 8 विकेट पर एक सौ उनहत्तर रन बनाए। वहीं हेनरिक क्लासन ने बावन रन बनाए। वहीं क्विंटन डिकॉक ने 29 रन बनाए और ट्रिस्टन स्टब्स ने 31 रन बनाए। वहीं डेविड मिलर ने 21 रन बनाए और हार्दिक पांड्या ने तीन विकेट लिए। अर्शदीप सिंह और जसप्रीत बुमराह ने दो दो विकेट लिए और अक्षर पटेल ने एक विकेट लिए। वहीं आपको बता दें कि हेनरिक क्लासन ने अक्षर पटेल के ओवर में 24 रन ठोके। वहीं साउथ अफ्रीका ने 15 ओवर में चार विकेट पर एक रन बना लिए थे। जीत के लिए पांच ओवर में 30 रन चाहिए थे। इसके बाद भारत ने जबरदस्त वापसी की और अगले ओवर में जसप्रीत बुमराह ने चार रन दिए और आपको बता दें कि 24 गेंद पर 26 रन चाहिए थे। वहीं हार्दिक पांड्या ने हेनरिक क्लासन को पवेलियन भेजा और इसके बाद मैच पलटा। डेविड मिलर क्रीज पर थे और आखिरी ओवर में 16 रन चाहिए थे। वहीं वहीं डेविड मिलर का बाउंड्री पर सूर्य कुमार यादव ने शानदार कैच लपका। इसके बाद भारत चैंपियन बना। आपको बता दें कि कोच राहुल द्रविड़ की विदाई वर्ल्ड कप के साथ हुई।
तो जैसा कि अभी आपने सुना कि किस तरह से कैसे सभी भारतीय खिलाड़ियों ने जिस तरह से अपने हाथ में कब्जा लिया, किस तरह से रन को बढ़ाया और किस तरह से विकेट किए, मैंने आपके बीच साझा किया। इसी बीच ये भी सामने आ रहा है कि अब रोहित शर्मा भी विदाई लेने जा रहे हैं, जिसे लेकर के आंखों में आंसू झलक रही है। जिस तरह से टीम इंडिया जीत के बाद एक दूसरे को गले लग करके चुंबक दिए, यानी किसी करके अपने भावनाओं को रोका और जिस तरह से उनके आंखों में आंसू थी, ये होना भी चाहिए कि जब, क्योंकि पूरे 140 crore देशवासियों की उनसे उम्मीदें होती है। कहा जाता है कि क्रिकेटर के ऊपर एक बोझ होता है कि हमें अपने देश के लिए खेलना है। जैसे एक सिपाही अपने देश को बचाने के लिए बॉर्डर पे जा करके लड़ता है, जंग लड़ता है, और जब वो जीत हासिल करता है तो उसको अपना नहीं बल्कि पूरे देशवासियों की याद आती है। उसी तरह टीम इंडिया जब जीत हासिल करती है तो उसके सामने पूरे देशवासियों की भावनाएं और उम्मीदें सामने होती है। और जब वो जंग जीत जाते हैं तो उनके अंदर आ, उनकी जो भावनाएं हैं आंसू के रूप में झलकी जाते हैं, वो खुशी के आंसू होते हैं, क्योंकि इतने सालों की मेहनत जब रंग लाती है तो काफी रोमांचक होते हैं, देखने लायक होती है। पूरे भारतवासियों के लिए ये गर्व की बात है कि उनके देश में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब फिर से वापस आया है। काफी लोग इसका जश्न मना रहे हैं, लोगों के अंदर खुशी है। वहीं कई लोगों ने पार्टी के शानदार प्रदर्शन किए, लोगों ने कहा कि टीम इंडिया जीत गई, मैं इससे काफी खुश हूं। वहीं कई लोग दुखी भी है क्योंकि viratkohli भी संन्यास लेने जा रहे हैं। इस तरह से मामले सामने आते हैं। तो आज के लिए इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के साथ आप हमारे साथ जुड़े रहिए ek news 24 पर। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।